नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, होली के छुट्टी के दिन भी बिहार में शिक्षकों को ट्रेनिंग दी जाएगी और ये गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी, ऐसा कहना है बिहार सरकार और शिक्षा विभाग का। और 26-27 को सभी शिक्षकों के लिए छुट्टी दी गई है, जबकि शिक्षक ये मांग कर रहे हैं कि 25-26 को आप छुट्टी दीजिए होली का, क्योंकि बहुत जगह 25 को होली है, बहुत जगह 26 को होली है, 27 को तो कुछ है ही नहीं। तो बिहार सरकार और ये बिहार सरकार के शिक्षा विभाग का जो तुगलकी फरमान है कि होली के दिन स्कूल खुला रहेगा, ये कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि शिक्षकों को बिहार सरकार परेशान कर रही है। इतना परेशान कर रही है कि शिक्षक नौकरी छोड़कर चले जाए और यही साजिश चल रही है। जिस तरह ये बीपीएससी से शिक्षक भर्ती का नौटंकी दिखा रहे हैं कि हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए लाखों शिक्षकों की नियुक्ति कर रहे हैं और दूसरी तरफ शिक्षकों को प्रताड़ित किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है जानबूझकर, तो इससे यही लग रहा है कि ये शिक्षकों को परेशान इसलिए कर रहे हैं ताकि शिक्षक नौकरी छोड़कर चले जाए। जब शिक्षक मांग कर रहे हैं कि 25-26 को आप छुट्टी दीजिए, तो शिक्षा विभाग को क्या दिक्कत है भाई? आप 25-26 को ही छुट्टी दीजिए। आप 26-27 को छुट्टी दे ही रहे हैं तो उसी छुट्टी को 25-26 को कर दीजिए, छुट्टी दे दीजिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो 20,000 शिक्षकों को आवासीय ट्रेनिंग की बात कही जा रही है, तो क्या ये ट्रेनिंग 28 तारीख से नहीं दी जा सकती थी? 28 तारीख से भी आप ट्रेनिंग दे सकते थे। दो दिन तीन दिन पहले से आप छुट्टी के दिन जो ट्रेनिंग दे रहे हैं, 25-26 को होली है, पूरे देश में होली मनाई जा रही है और बिहार में भी मनाई जा रही है, तो उस होली के दिन आप ट्रेनिंग देने का क्या मतलब? जो महिला शिक्षिकाएं हैं वो कोई स्कूटी से जाएंगी, बस से, ऑटो से जाएंगी, उनको कितनी परेशानी होगी। और होली के समय में कितना हुड़दंग होता है सबको पता है, आने जाने में कितनी परेशानी होती है ये सबको पता है। अगर महिला शिक्षा महिला शिक्षिकाओं या पुरुष शिक्षकों के साथ भी कोई बदतमीजी हो गया, उनके साथ कोई दुर्व्यवहार हो गया, तो इसके लिए दोषी कौन होगा? इसकी जिम्मेवारी कौन लेगा? महिलाओं की सुरक्षा की जिम्मेवारी कौन लेगा? क्या शिक्षा विभाग और बिहार सरकार जिम्मेवारी लेगी कि महिला शिक्षिकाओं के साथ कोई दुर्व्यवहार कहीं नहीं होगा, उनको कोई परेशानी नहीं होगी? और ये जो शिक्षक हैं, जो जिनको ट्रेनिंग दी जाएगी, आवासीय ट्रेनिंग कहा जा रहा है कि आवास में ही वहाँ आवासीय ट्रेनिंग है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, तो आवासीय ट्रेनिंग भी है तो वो भी तो कहीं से आकर ही वहाँ ट्रेनिंग देंगे ना। और भले वो दो चार दिन पाँच दिन वहाँ रहेंगे, जितना दिन ट्रेनिंग रहेगा, लेकिन उसके लिए भी तो वहाँ आना पड़ेगा। और जो ट्रेनिंग देंगे, जो शिक्षक होंगे, उसमें कर्मचारी होंगे उसी स्कूल में या कॉलेज में, तो वो भी तो कहीं ना कहीं परिवार से बंधे, तो क्या उनका परिवार नहीं है? वो अपने परिवार के पास नहीं जा, जाना चाहते? और जो शिक्षक ट्रेनिंग लेने जा रहे हैं, जिनको ट्रेनिंग दी जाएगी, उनका भी तो परिवार है, तो क्या उन शिक्षकों को अपने परिवार के साथ एक दिन दो दिन रहने का अधिकार नहीं है? ये होली के दिन ही ट्रेनिंग देने का क्या मतलब? इसी तरह रक्षाबंधन के दिन स्कूल खुला रखना, दुर्गा पूजा छठ में स्कूल खुला रखना, आपको एक जनवरी को स्कूल खुला रखना, एक जनवरी को कोई स्टूडेंट स्कूल नहीं गए, फिर भी स्कूल खुला हुआ है। ये क्या नौटंकी चल रहा है? और जो लोग उस समय विपक्ष में थे तो उस समय तरह तरह के आरोप लगा रहे थे, अभी वो लोग सरकार में है तो अभी चुप है। तो बिहार में यही चल रहा है, जो विपक्ष में रहेंगे बड़ी बड़ी बात करेंगे, सरकार में आएंगे तो चुप्पी साध लेंगे और शिक्षकों के साथ, छात्रों के साथ अन्याय होता रहेगा। हम मांग कर रहे हैं नीतीश कुमार जी से कि जो होली की छुट्टी है आप पच्चीस छब्बीस को कर दीजिए, और ये जो आवासीय ट्रेनिंग की बात है वो अट्ठाईस तारीख से लीजिए ट्रेनिंग, अट्ठाईस तारीख से ट्रेनिंग दीजिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। क्यों बेवजह शिक्षकों को परेशान किया जा रहा है? शिक्षकों के साथ न्याय होना चाहिए। नीतीश कुमार जी, हम आपसे मांग कर रहे हैं कि बिहार के समस्त शिक्षकों के साथ आप न्याय।